अमेठी जनपद के गौरीगंज कोतवाली क्षेत्र अंतर्गत रायबरेली रोड स्थित स्वामी परमहंस आश्रम सगरा बाबूगंज के पीठाधीश्वर शिवयोगी मौनी स्वामी की आज ही रायबरेली जिला प्रशासन के द्वारा सुरक्षा व्यवस्था हटा ली गई है। सुरक्षा व्यवस्था हटते ही आश्रम परिसर में एक मुस्लिम युवक द्वारा हिंदू लड़की को लाकर उसका धर्म परिवर्तन करने एवं लव जिहाद का मामला प्रकाश में आया है। सगरा आश्रम में पकड़े गए युवक और नाबालिग लड़की को मौनी महाराज ने गौरीगंज कोतवाली पुलिस के हवाले कर दिया है। उल्लेखनीय है कि पूर्व में अमेठी पुलिस प्रशासन के द्वारा आश्रम की सुरक्षा व्यवस्था हटा ली गई थी। मौनी जी महाराज ने बताया कि लड़का मुसलमान है और नाबालिग लड़की हिंदू है। पकड़े जाने के बाद लड़के ने मौनी महाराज को अपने को हिंदू होने का परिचय दिया। इस दौरान लड़के ने बताया कि मैं आश्रम में दर्शन करने के लिए आया हूँ। मौनी महाराज ने बताया कि यह लव जिहाद का एक अपराधी है। हिंदू लड़की को लेकर यह आश्रम में घुसा और अपराध करने का प्रयास किया है, जिनको आश्रम में ही लोगों ने पकड़ लिया। ऐसे में मैं जिला प्रशासन से मांग करता हूं कि ऐसे लोगों को पकड़ा जाए और उनके खिलाफ जांच किया जाए। धार्मिक स्थलों पर इस तरह का जो इन लोगों का षड्यंत्र है। आतंकवादी सोच के जो मुसलमान के लड़के हैं, यह इन छोटी छोटी नाबालिग हिंदू बेटियों को फंसाकर अपराध कर रहे हैं। इनके खिलाफ प्रशासन तत्काल कार्यवाही करें, अन्यथा सांप्रदायिक सौहार्द बिगड़ेगा। मौनी महाराज ने मांग की कि लड़के के खिलाफ मुकदमा लिखकर इनको जेल भेजा जाए। पहले इसने अपना हिंदू नाम बताया, बाद में पता चला कि यह मुसलमान है। इस मामले में जब गौरीगंज कोतवाली के प्रभारी निरीक्षक श्याम नारायण पांडेय से बात की गई तो उन्होंने बताया कि मौनी बाबा की सूचना पर तत्काल पुलिस मौके पर आश्रम पहुंची और दोनों लोगों को पकड़कर थाने लाई है। पकड़े गए लड़के और लड़की से पुलिस पूछताछ कर रही है। पूछताछ करने के बाद ही स्थिति स्पष्ट हो सकेगी कि यह लोग कहां के रहने वाले हैं और क्या करने के लिए मौनी महाराज के आश्रम में गए थे।
ये मुसलमान लड़का है, ये हिंदू लड़की है। अपने को हिंदू बता करके हमसे अपना परिचय बता रहा है कि मैं हिंदू हूँ, आश्रम में दर्शन करने के लिए आया हूँ। ये ये लोग एक प्रेम लव जिहाद के एक अपराधी है। इन्होंने मेरे आश्रम में इस हिंदू लड़की को लेकर के लोग यहाँ आए। अपराधियों ने मेरे आश्रम में अपराध करने का प्रयास किया है, यहाँ आश्रम में पकड़े गए हैं। मैं तत्काल जिला प्रशासन से मांग करता हूँ ऐसे लोगों को इनको पकड़ा जाए, इनकी जांच की जाए। और इस तरीके का इनका जो षड्यंत्र है धार्मिक स्थलों पे, ये मुसलमान के जो आतंकवादी सोच के लड़के हैं, ये इन छोटी छोटी बेटियों को फंसा करके अपराध कर रहे हैं। इनके खिलाफ तत्काल प्रशासन कार्रवाई करे, अन्यथा निश्चित रूप से समाज में सांप्रदायिक सौहार्द बिगड़ेगा और अगर कुछ भी होता है तो उसका जिम्मेदार फिर प्रशासन हो जाएगा। इसलिए इनकी इनके खिलाफ मुकदमा लिखा जाए, तत्काल इनको जेल भेजा जाए और इनके परिवार की जांच की जाए, ये कहाँ का रहने वाला है, इसका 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 नाम क्या है, अपना नाम उसे हिंदू बता रहा है, फिर पता लगा बाद में ये मुसलमान है। ये इसकी स्थिति है, कहीं कहीं से एक बड़ी साजिश दिखाई पड़ रही है।
अभी दो घंटे भी नहीं हुई है, मुझे सूचना मिली थी, आर आई रायबरेली जी ने बताया तो सुरक्षा आपकी हट गई है। दो घंटे के अंदर ही अपराधी किस्म के लोग आश्रम में प्रवेश कर जाते हैं। मुसलमान लड़का होता है, हिंदू लड़की नाबालिग होती है, मेरे यज्ञशाले में अवैध तरीके से पकड़े जाते हैं। ये सारी स्थिति हो गई है। आप कल्पना कर सकते हैं कि मैं, मेरा मठ कितना असुरक्षित होता जा रहा है। किसी भी समय कोई बड़ी वारदात हो सकती है। अगर दो घंटे के अंदर स्थिति है, जैसे ही मेरी सुरक्षा हटने की चर्चा समाज में शुरू होती है, वैसे ही अपराधियों का मनोबल बढ़ने लगा है। प्रशासन को संज्ञान नहीं लिया तो क्या हो सकता है। मैंने गौरीगंज जिला प्रशासन को और रायबरेली प्रशासन को मैंने अवगत कराया है। एसओ गौरीगंज लड़का और लड़की को लेकर के गए हैं, क्या करते हैं भगवान जाने, लेकिन निश्चित रूप से ये तो लगने लगा है कि मैं और मेरा आश्रम सुरक्षित है। किसी भी समय बड़ी बड़ी वारदात हो सकती है, हत्या हो सकती है। मुख्यमंत्री जी संज्ञान लें।